दोस्तों, आप सभी का onlytopstudy चैनल पर स्वागत है। आज की वीडियो में हम कवर करने वाले हैं 20 ऐसे स्टैचू यानी कि प्रतिमाएं जो 2022 में स्थापित हुई हैं। दोस्तों, ये क्वेश्चन Current Affairs के पॉइंट ऑफ व्यू से तो इम्पोर्टेंट है ही, साथ ही साथ ये Static GK भी बन चुके हैं, तो हमेशा पूछे जाएंगे। तो ये वीडियो आपकी सभी परीक्षाओं के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण रहेगी। ये 10 मिनट से कम की वीडियो रहेगी या 10 मिनट की मान लीजिए। पूरी वीडियो को एंड तक देख लेना और एंड में जाके बताना कि वीडियो कैसी लगी। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, इंडिया गेट के पास ग्रैंड कैनोपी में किस स्वतंत्रता सेनानी की प्रतिमा स्थापित हुई? मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कैनोपी में सुभाष चंद्र बोस जी की प्रतिमा स्थापित हुई, तो राइट आंसर सी हो जाएगा। अच्छा, इसकी हाइट कितनी है? सबसे पहले तो कैनोपी की हाइट देख लीजिए। कैनोपी की हाइट है दोस्तों 73 फीट और सुभाष चंद्र बोस की जो दोस्तों यहाँ पर आ, प्रतिमा की हाइट है वो है 28 फीट। तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, 28 फीट है। ठीक है, अच्छा ये जो कैनोपी है दोस्तों, इसमें पहले किंग जॉर्ज फिफ्थ की 50 फीट की मूर्ति स्थापित थी। स्वतंत्रता के बाद जॉर्ज फिफ्थ की मूर्ति का यहाँ पर व्यापक विरोध हुआ और फिर इसे 1968 में हटाया गया। तो ये पॉइंट भी नोट करने वाला है, नोट कर लीजिएगा। चलिए दूसरा क्वेश्चन आता है, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने मारवाड़ योद्धा वीर दुर्गादास राठौर की प्रतिमा का अनावरण कहाँ किया? तो इस क्वेश्चन का जरा आंसर बताइए मेरे प्यारे दोस्तों। इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी, राजस्थान में। देखिए, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी ने राजस्थान के जोधपुर में वीर दुर्गादास राठौर जी की थ्री हंड्रेड एट्टी फाइववीं जयंती पर 13 अगस्त 2022 को उनकी प्रतिमा का अनावरण किया। ये पॉइंट आपको नोट कर लेना है। ठीक है जी, चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कहां पर 11वीं सदी के सत और समाज सुधारक रामानुजाचार्य की 216 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया? ये बताइए दोस्तों, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। और इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा हैदराबाद में, बी राइट आंसर हो जाएगा। देखिए, 5 फरवरी 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने हैदराबाद में 11वीं सदी के संत और समाज सुधारक रामानुजाचार्य की प्रतिमा, जो कि जिसकी चाहे ऊंचाई दोस्तों, ऊंचाई जरूर ध्यान रखिएगा 216 फीट है, का अनावरण किया गया है। ठीक है, इनको स्टेचू ऑफ इक्वलिटी के नाम से जाना जाता है, तो ये भी जरूर याद रखिएगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट जितने भी बोल रहा हूं, चाहे वीडियो को दोस्तों दो बार देख लेना, बट ये सारे याद कर लीजिएगा।
अच्छा, एक हमारा ऑफर चल रहा है अभी नए साल का ऑफर, केवल आज और कल तक दोस्तों, यानी कि 1 जनवरी 2023 तक ये ऑफर रहेगा रात 12 बजे तक। इसमें हमारे जो 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की PDF है वो केवल आप 100 रुपीज़ में परचेज कर सकते हैं। ध्यान रखना दोस्तों, ये ऑफर केवल लिमिटेड पीरियड के लिए होता है। वैसे ये PDF हमारी ढाई सौ रुपये की होती है। इसके साथ में एक PDF आपको Static GK की फ्री मिलेगी और आ, अगर आप हमें इस व्हाट्सअप नंबर पर पेमेंट करके स्क्रीनशॉट भेज देते हैं। कोई भी डाउट आता है हमारी वेबसाइट या व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज कर सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए, आगे आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगे। और PDF का लिंक दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है। चौथा question, very very important question, किस स्थान पर भगवान बुद्ध की शान मुद्रा में दुनिया की सबसे लंबी प्रतिमा बनाई जा रही जा रही है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, मार्क करिए सबसे पहले तो इस क्वेश्चन को और आंसर बताइए दोस्तों। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर रहेगा वो हो जाएगा बोध गया। ठीक है, राइट आंसर बी हो जाएगा। देखिए बोध गया दोस्तों बिहार में भगवान बुद्ध की शान मुद्रा में दुनिया की सबसे लंबी प्रतिमा बनाई जा रही है। अच्छा, इसकी लंबाई कितनी है और ऊंचाई कितनी है? यह प्रतिमा दोस्तों 100 फीट लंबी है और 300 फीट ऊंची है, तो ये जरूर याद रखिएगा। इस प्रतिमा का दोस्तों निर्माण 2019 से शुरू हुआ था और फरवरी 2023 में दोस्तों उद्घाटन होगा, तो ये पॉइंट भी आप लोग नोट कर सकते हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारा आता है पांचवा, संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय में पहली बार किस भारतीय नेता की प्रतिमा को स्थापित किया गया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा महात्मा गांधी जी की प्रतिमा को, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। तो यूएनओ के बारे में सभी जानते हैं, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन, जिसकी स्थापना 1945 में हुई थी। ठीक है, मुख्यालय न्यूयॉर्क अमेरिका में है। ठीक है, ये पॉइंट भी आप लोग नोट कर सकते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन आता है हमारा, किसकी मूर्ति को स्टैच्यू ऑफ प्रोस्पेरिटी यानी कि समृद्धि की मूर्ति नाम दिया गया, जिसका अनावरण पीएम मोदी जी ने किया है? जल्दी से आंसर बताइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्स का। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या क्या रहेगा दोस्तों? केम्पेगौड़ा, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट आंसर। देखिए बेंगलुरु के केम्पेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर आ, नाद प्रभु केम्पेगौड़ा की मूर्ति को स्टैच्यू ऑफ प्रोस्पेरिटी समृद्धि की मूर्ति नाम दिया गया, जिसका अनावरण पीएम मोदी जी ने किया है। तो ये आपको जरूर याद रखना है। इन्होंने दोस्तों पंद्रह में कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु शहर की स्थापना की थी। ये भी पॉइंट आप लोग नोट कर सकते हैं, ठीक है, केम्पेगौड़ा जी के बारे में। अगला क्वेश्चन आता है, पीएम नरेंद्र मोदी ने स्वतंत्रता सेनानी अल्लूरी सीताराम राजू की 30 फीट ऊंची कांस्य प्रतिमा का अनावरण किया, सॉरी किस जिले में किया? तो इस क्वेश्चन का जरा आंसर बताइए।
तो मेरे प्यारे दोस्तों ये किया गया है पूर्वी गोदावरी आंध्र प्रदेश में। ठीक है, राइट आंसर बी हो जाएगा सातवें क्वेश्चन का सही उत्तर। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है भाई। अच्छा, यहाँ पर देखिए बात करते हैं दोस्तों, पीएम नरेंद्र मोदी जी ने 4 जुलाई 2022 को स्वतंत्रता सेनानी अल्लूरी सीताराम राजू की 30 फीट ऊंची कांस्य प्रतिमा का अनावरण किया, जो कि आंध्र प्रदेश के पूर्वी गोदावरी जिले में है। दोस्तों अल्लूरी सीताराम राजू और उनके दोस्त कोमराम भीम पर फिल्म बन चुकी है। कौन सी फिल्म बन चुकी है ये ये मैं इसलिए बता रहा हूँ दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है। आ, कई एग्जाम है, जैसे कि रेलवे का एग्जाम हो गया, एसएससी का एग्जाम हो गया, इस प्रकार के क्वेश्चन बन जाते हैं। तो फिल्म बनी है दोस्तों ट्रिपल आर, तो ये इन्हीं के ऊपर बनी है, जरूर याद रखिएगा। चलिए आठवां क्वेश्चन क्या आ रहा है कि पीएम नरेंद्र मोदी जी ने किस राज्य में हनुमान जी की 108 फीट प्रतिमा का अनावरण अप्रैल 2022 में किया है? बताइए जल्दी से। दोस्तों ये हुआ है गुजरात में, तो बी राइट आंसर रहेगा। अच्छा, 108 फीट की प्रतिमा है, ये जरूर याद रखिएगा दोस्तों, इंपॉर्टेंट बन सकता है। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में प्रधानमंत्री ने स्टेचू ऑफ पीस का कहां अनावरण किया है? अच्छा, स्टेचू ऑफ पीस ये दोस्तों किन की मूर्ति है? तो ये भी आपसे पूछा जा सकता है, जैन आचार्य विजय वल्लभ की। तो ये आपको याद रखना है दोस्तों, ये स्थापित हुई है राजस्थान में, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। इस मूर्ति की दोस्तों ऊंचाई भी पूछी जा सकती है, तो 27 फीट की मूर्ति है, तो ये भी पॉइंट आप लोग नोट कर सकते हैं। दसवां क्वेश्चन आता है, किस राज्य में सीता माता की दो सौ इक्यावन मीटर ऊंची प्रतिमा स्थापित की जा रही है? दोस्तों किस राज्य में सीता माता की दो सौ इक्यावन मीटर ऊंची प्रतिमा स्थापित की जा रही है? तो बिहार में। तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है भाई, चलिए अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, किस स्थान पर लक्ष्मण जी की एक सौ इक्यावन फीट ऊंची प्रतिमा बनाई जाएगी? ये बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर आएगा दोस्तों, ये बनाई जाएगी लखनऊ होगा यार, ये ये आ, थोड़ा सा मिस प्रिंट हो गया, लखनऊ में। तो राइट आंसर ऑप्शन ये हो जाएगा, एक सौ इक्यावन फीट की रहेगी, ये भी आप लोग जरूर नोट कर लेना। बारहवां क्वेश्चन दोस्तों आता है, हाल ही में महाराष्ट्र के लातूर में स्थापित स्टेचू ऑफ नॉलेज का संबंध किस महापुरुष से है? इस क्वेश्चन का जरा आंसर बताइए। दोस्तों आप सभी लोग देख ही पा रहे होंगे, इनका संबंध किससे हो जाएगा? Doctor B R Ambedkar ji से। ठीक है, इस मूर्ति का, तो राइट आंसर सी हो जाएगा। अच्छा दोस्तों, इसकी हाइट भी आपसे पूछी जा सकती है, तो हाइट है भाई 70 फीट। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है, स्टैचू ऑफ नॉलेज, ध्यान रखिएगा। ये इसी प्रकार से क्वेश्चंस बनेंगे और मैं गारंटी के साथ में बोल सकता हूं दोस्तों, ये क्वेश्चन सारे आएंगे, ये 20 के 20 अलग-अलग एग्जाम में। अब मुझे ये तो नहीं पता कि भाई ये सी टेट में पूछा जाएगा, एस एस सी जी डी में आएगा, या सीजीएल में आएगा, बट अगर आप ये 20 याद कर लें, आपका कोई सा ना कोई सा क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिल जाएगा। ठीक है, सेशन अच्छा, अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक कर देना। अगला क्वेश्चन आता है, दुनिया की सबसे बड़ी यीशु मसीह की प्रतिमा क्राइस्ट दी प्रोजेक्ट किस देश में बनाई गई है? Christ the project, sorry projector, Christ the projector किस देश में बनाई गई है? तो राइट आंसर रहेगा ब्राजील में। तो राइट आंसर बी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, दुनिया की सबसे ऊंची भगवान शिव की प्रतिमा विश्वास स्वरूप यानी कि स्टैचू ऑफ बिलीफ का लोकार्पण कहाँ किया जाएगा दोस्तों, जल्दी बताइए। तो ये लोकार्पण किया जाएगा दोस्तों राजस्थान में, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर होएगा क्वेश्चन नंबर 14 का सही उत्तर। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में किस देश में सरदार वल्लभ भाई पटेल की प्रतिमा का अनावरण किया गया? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर बताइएगा। तो देखिए ये जो मूर्ति है दोस्तों, ये सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की आप समझ लीजिएगा छोटी मूर्ति बनाई गई है और आई थिंक ये 27 फीट की है, कनाडा में बनाई गई है। राइट आंसर ऑप्शन नहीं रहेगा, 27 की नहीं, बहुत ही छोटी है मतलब ये, अब एक्चुअल में याद नहीं है, अगर किसी को पता है इसके बारे में तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा दोस्तों कितनी हाइट है। चलिए अगला क्वेश्चन आता है, किस स्थान पर शहीद चंद्रशेखर आजाद की भव्य प्रतिमा स्थापित की जाएगी? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा भोपाल में, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। ऑल राइट, चलिए अगला क्वेश्चन हमारा सत्रहवां आता है दोस्तों, हाल ही में विदेश राज्य मंत्री वी मुरलीधरन ने किस देश में महात्मा गांधी की प्रतिमा का अनावरण किया? इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइए। तो मेरे प्यारे दोस्तों ये किया गया है ओमान में, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा सत्रहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। अट्ठारहवां क्वेश्चन आता है, किस राज्य में डकैतों पर आधारित एक डकैत संग्रहालय बनाया जाएगा? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? मध्य प्रदेश में, सी राइट आंसर रहेगा। सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का कलेक्शन है ये, इसकी PDF मैं आपको दे दूंगा, टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, OnlytopStudy के नाम से है, ठीक है। PDF परचेज करनी है दोस्तों, सारी की सारी PDF परचेज करनी है, व्हाट्सअप नंबर पे एक मैसेज कर देना कि PDF लेनी है 6000 के क्वेश्चन आंसर्स वाली, तो आपको अभी डिस्काउंट में मिल जाएगी। उन्नीसवां क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में भारत के पहले भूकंप स्मारक का उद्घाटन किया है दोस्तों? इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा गुजरात में किया गया है, तो ए राइट आंसर हो जाएगा। बीसवां क्वेश्चन आता है कि नई दिल्ली की किस प्रसिद्ध इमारत को प्रधानमंत्री संग्रहालय में परिवर्तित किया गया है? मेरे प्यारे दोस्तों जल्दी से आंसर बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा तीन मूर्ति भवन, ठीक है, बी राइट आंसर हो जाएगा। आपका अगला क्वेश्चन आता है, भारत के पहले ओपन रॉक संग्रहालय, ठीक है, का उद्घाटन कहाँ हुआ? एक दो क्वेश्चन और एक्स्ट्रा है दोस्तों, उनको भी देख लेते हैं। तो ये हुआ है दोस्तों हैदराबाद में, तो ए राइट आंसर हो जाएगा। बाईसवां क्वेश्चन है, दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा स्टैच्यू ऑफ यूनिटी किस राज्य में स्थित है? तो स्टैच्यू ऑफ यूनिटी दोस्तों किस राज्य में स्थित है? ये है गुजरात में, ये तो आप सभी लोग जानते हैं। अच्छा ये आप बताइएगा हाइट कितनी है दोस्तों, ठीक है, चलिए मैं ये बता देता हूँ, वन एट्टी टू मीटर है।
अगला क्वेश्चन हमारा आता है, स्वतंत्रता का प्रति, प्रतिमा स्टेचू ऑफ लिबर्टी कहाँ स्थित है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताएगा, ये है न्यूयॉर्क में और इसकी हाइट दोस्तों 93 मीटर है। तो ये पॉइंट भी आप लोग नोट कर सकते हैं। अब एक क्वेश्चन मैं आप लोगों से पूछ तक, पूछ सकता हूं, इसी वीडियो का क्वेश्चन है, इसका आंसर बता देना कि किसकी मूर्ति को स्टेचू ऑफ प्रोस्पेरिटी यानी कि समृद्धि की मूर्ति नाम दिया गया, जिसका अनावरण पीएम मोदी जी ने अभी रिसेंटली किया है। दोस्तों मैं आशा करता हूं कि इस वीडियो को अगर आप लोगों ने ध्यान से देखा होगा तो इसका आंसर बता सकते हैं। वीडियो को अगर आप एक बार और रिपीट करके देख लेंगे, यानी कि दो बार देख लेंगे, फटाफट टू एक्स की स्पीड में देख लीजिए, सारे क्वेश्चन याद हो जाएंगे। न्यू ईयर का ऑफर दोस्तों लिमिटेड है, बहुत ही लिमिटेड है, केवल आज और कल चलने वाला है, इसको मिस मत करना, मैं बहुत बार बोल चुका हूं। 6000 के क्वेश्चन आंसर्स में आपको history, geography, polity, economics, science के सारे subject, physics, chemistry, biology, current affair, computer, सारी चीज़ें मिल जाती हैं। और दोस्तों केवल इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का कलेक्शन मिल जाता है। अगर आप इस PDF को पढ़ लेते हैं तो आपको बहुत सारे एग्जाम, जैसे आपका एसएससी सीजीएल होगा, सीएचएसएल हो गया, जीडी हो गया, एमटीएस हो गया, वहीं पे आपका रेलवे का एग्जाम कोई भी होगा, टीचिंग का एग्जाम हो गया, सी टेट हो गया, ठीक है, डीएसएसबी हो गया, सारे एग्जाम कवर हो जाएंगे, क्योंकि इसमें मैंने बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ही लिए हैं जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो आप इस PDF को परचेज करने के लिए तो हमें व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज करिए, नी-, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहां से परचेज कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिए ना फटाफट, बेल आइकन ऑन रखिए, आगे आने वाली सारी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगे। लाइक शेयर तो आप कर ही देंगे अगर सेशन अच्छा लगा है। Thank you so much, bye bye everyone, take care.